Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं न्यू born baby के लिए इनर लेके आई हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। फ्रेंड्स, इस इनर को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने नौ नंबर की सिलाई का यूज़ किया हुआ है। फोर्टी वन फंदे नीचे मैंने बॉर्डर में डाले हुए हैं। फ्रेंड्स, यदि आप दस नंबर की सिलाई का यूज़ करेंगे तो नीचे फिफ्टी फंदे डालिएगा। इस तरीके से आप बनाइएगा तो इनर बन के बहुत ही खूबसूरत बन के आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम न्यू born baby के लिए इनर बनाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, इस इनर को बनाने के लिए हमने दो पीस बनाने हैं। एक हमारा फ्रंट पीस होगा, दूसरा पीस हमारा बैक पार्ट का होगा। ये हमारा फ्रंट पीस है। यहाँ पे मैंने 41 फंदे डाले हुए हैं और 9 नंबर की सिलाई का यूज़ किया हुआ है। बॉर्डर से लेकर के यहाँ तक मैंने छः इंच तक बुन लिया है। अब मैं आर्म होल की कटिंग करूँगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो डिज़ाइन डाला हुआ है, ये डिज़ाइन ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं। अब यहाँ से हम आर्म होल की कटिंग करेंगे, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले दो फंदों को हम बैक साइड से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। ये हमने सिर्फ एक बार करना है जब हम आर्म होल की कटिंग करेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। अब यहाँ पे हमारे आर्म होल की पट्टी के पांच फंदे हो गए हैं। अब धागे को पीछे करेंगे। अब यहाँ से हमने आर्म होल की कटिंग करनी है। पहले फंदे को हम ऐसे सीधा कर लेंगे और दो फंदों को एक साथ हम पीछे की तरफ से सीधा बुन लेंगे। अब बीच के फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। अब हम रो के लास्ट में आ गए हैं। फ्रेंड्स, अब हमने क्या करना है, जैसे हमने स्टार्टिंग में दो का एक किया था, ऐसे यहाँ रो के लास्ट में भी दो फंदों का एक कर देंगे। ये हमारा एक फंदा हो गया और आगे के चार फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। फिर हमने दो फंदों का एक करना है सीधा बुनते हुए, तो एक फंदा और मैं सीधा बुन लेती हूँ। अब ये दो फंदों का हमने एक करना है आगे की तरफ से। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब ये दो फंदों का हम एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। अब आते हैं बैक साइड में। अब बैक साइड में हमने क्या करना है, पहले फंदों को सीधे फंदे की तरह से उतारना है, धागे को अपनी तरफ करके और चार फंदे हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। ये हमारी आर्म होल की पट्टी बन रही है। यहाँ पे मैंने पांच फंदों की रखी है और बाकी के सभी फंदों को हमने बैक साइड में उल्टा उल्टा बुनना है।
इससे बैक साइड की पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं फ्रंट साइड में। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह से उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। टोटल हमारे पांच फंदे हो गए हैं। धागे को पीछे करेंगे। अब यहाँ पे हम आर्म होल की कटिंग कर रहे हैं तो दो फंदों को हमने एक करना है, लेकिन पहले वाले फंदे को हमने पहले सीधा करना है। सीधा करके दोनों फंदों को एक साथ हम पीछे की तरफ से दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए, और बीच के फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। अब हम लास्ट में आ गए हैं। अब हमारे सात फंदे बचे हैं। आगे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को हमने सीधे फंदे की तरह से उतारना है, धागे को अपनी तरफ करेंगे, बाकी के सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। इस तरह से बैक साइड की पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। और फ्रेंड्स, अब हम सीधी साइड में आ गए हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी दो धारियां बन गई हैं। जब हम दो लाइनें बुनते हैं तो एक धारी बन के आती है हमारी। इस तरह से आपको दो धारियां दिखाई दे रही होंगी। ऐसी हमने आठ धारियां बनानी है, यानी छह धारियां हमने और बनानी है। उसके बाद हम नेक की कटिंग करेंगे। तो अब आगे आपने क्या करना है, पहले फंदे को हम सीधे फंदे की तरह उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करके चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे, धागे को पीछे करेंगे, फिर दो फंदों को हमने एक करना है, लेकिन पहले वाले फंदे को हमने सीधा करना है, तब हम दो फंदों का एक करेंगे। बीच के फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। अब लास्ट में जब सात फंदे हमारे रह जाएंगे तो दो फंदों को हमने एक करना है आगे की तरफ से सीधा बुनते हुए। धागा अपनी तरफ करके पांच फंदे हम उल्टे बुनेंगे। जब हम बैक साइड में आएंगे तो पहले फंदे को हमने सीधे फंदे की तरह उतारना है, धागा अपनी तरफ करके सभी फंदों को हमने उल्टा बुनना है। और इस तरह से हमने बुनते जाना है। जब हमारी आठ धारियाँ इधर बन के कंप्लीट हो जाएंगी फिर मैं बताती हूँ कि आगे क्या करना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह मैंने आठ धारियाँ बना के कंप्लीट कर ली हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये हमारी आर्म होल की कटिंग हो रही है यहाँ पे। अब हमने नेक का बॉर्डर बनाना है। पहले फंदे को हम सीधे फंदे की तरह से उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे।
अब ये टोटल हमारे पाँच फंदे हो गए हैं, जो कि हमारे आर्म होल की पट्टी बन रही है यहाँ पे। अब हमने लास्ट बार दो का एक करना है। आर्म होल की कटिंग हमारी ये बस लास्ट बार हो रही है। दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। अब बीच के फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है, क्योंकि ये हमारा नेक का बॉर्डर बन रहा है। अब ये सीधा फंदा दिखाई दे रहा है और एक आगे का फंदा, दोनों फंदों को एक साथ हम दो का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। ये हमारे आर्म होल की लास्ट कटिंग है। अब इसके बाद हमने कोई फंदे नहीं घटाने हैं। अब आगे के फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुन लेना है। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को हम सीधे फंदे की तरह उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। जब हम पहले फंदों को सीधे फंदे की तरह उतारते हैं तो हमारे एजेस बिल्कुल नीट एंड क्लीन बन के ऐसे आते हैं, जो कि देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। इस टाइम बैक साइड की पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं सीधी साइड में। ये हमारी एक धारी बन गई है। ऐसे हमने तीन धारियाँ और बनानी है, यानी टोटल चार धारी हमने बनानी है। एक बार और बना के बता देती हूँ। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह ऐसे उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। अब हमने कोई फंदे नहीं घटाने हैं। आर्म होल की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है, क्योंकि हमारे गले का बॉर्डर बन रहा है। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह से उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करके सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। अब आते हैं सीधी साइड में। तो फ्रेंड्स दो धारियाँ हमारी बन चुकी हैं, दो और बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने चार धारियाँ बना ली हैं, एक दो तीन चार। अब हम बैक साइड में आते हैं। अब हमने नेक की कटिंग करनी है। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह उतार के आगे के चार फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे।
अब ये टोटल हमारे पाँच फंदे हो गए। अब हमने नेक की कटिंग करनी है। दो फंदों का एक करेंगे उल्टा बुनते हुए। फिर इस फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फ्रेंड्स, इन फंदों को हमने ज़्यादा टाइट नहीं करना है। फिर से दो फंदों का एक कर देंगे। इस फंदों को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से दो फंदों का एक कर देंगे हम उल्टा बुनते हुए। इस फंदों को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे लेंगे, फिर दोनों फंदों को एक साथ हम उल्टा बुन लेंगे। फिर से इस फंदों को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को ऐसे निडल पे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ऐसे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बुनते हुए। चार फंदे हमारे ये हैं और पांचवा फंदा ये है। अब इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। ये हमारे आर्मोल की पट्टी बन रही है। फ्रेंड्स, नेक की कटिंग हमारी हो गई है। फ्रेंड्स, अब इन्हीं पांच फंदों को हमने आगे तक बुनते जाना है। पहले फंदे को हम सीधे फंदे की तरह से उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। अब फिर से बैक साइड में आ जाएंगे हम। पहले फंदे को हमने सीधे फंदे की तरह से उतारना है, धागे को अपनी तरफ करना है और चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। अब सीधी साइड में आते हैं। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह से उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह ऐसे उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करके चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। फ्रेंड्स, ये आर्मोल की पट्टी बना रहे हैं। यहाँ पे मैंने पांच फंदों की रखी हैं, आप छः या सात फंदों की भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इन धारियों को गिनेंगे। धारियाँ हमने गिननी है नेक के बॉर्डर के बाद। तो फ्रेंड्स, नेक के बाद हम काउंट करेंगे। छः धारियाँ मैंने बना ली हैं। ये हमारी नेक वाली धारी है। नेक के बाद हम काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः धारियाँ मैंने बना ली हैं। अब यहाँ पे मैं धागा अटैच करूँगी। फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पे धागा अटैच कर लिया है। पहले फंदे को मैं सीधा फंदे की तरह ऐसे बुन लूँगी। धागे को अपनी तरफ करके आगे के चार फंदों को मैंने उल्टा उल्टा बुनना है।
अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदों को सीधे फंदे की तरह उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करके और आगे के चार फंदे हम उल्टे उल्टे बुन लेंगे। अब आते हैं सीधी साइड में। पहले फंदे को सीधे फंदे की तरह ऐसे उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। नेक के बाद हमारी दो धारियाँ बन चुकी हैं, एक दो। तो फ्रेंड्स ऐसे मैंने चार धारियाँ और बनानी हैं। फ्रेंड्स बैक पार्ट भी हमारा सेम इसी तरीके से बनेगा। पहले मैं आगे की छः लाइनें बना के फिर बाद में शोल्डर जॉइंट करूँगी पीछे वाले पीस से, और इसके बाद मैं किनारे पे यहाँ से सिलाई कर दूँगी। इतना मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने धागा अटैच करके यहाँ भी मैंने छः धारियाँ बना ली हैं, यानी कि बारह लाइनें हमने बना ली हैं। इसी तरीके से बैक पार्ट भी मैंने बना लिया है। अब दोनों शोल्डर को मैं जॉइंट कर दूँगी। सीधा पार्ट हमारा अंदर की साइड है, उल्टा भाग हमारा बाहर की साइड है। अब दोनों शोल्डर को मैंने जोड़ना है। पीछे का एक फंदा लेंगे और एक फंदा आगे का लेंगे। दोनों फंदों को एक साथ हम उल्टा बुन लेंगे और दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे। फिर से एक फंदा पीछे की साइड से लेंगे और एक फंदा आगे की साइड से लेंगे। दोनों फंदों को एक साथ हमने उल्टा बुनना है और ऐसे निकाल देना है। पीछे वाले फंदों को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। फिर से एक फंदा पीछे की साइड से लेंगे और एक फंदा आगे की साइड से लेंगे। दोनों फंदों को एक साथ हम पहले उल्टा बुनेंगे। अब ये दो फंदे हो गए। पीछे वाले फंदों को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। एक फंदा पीछे वाली सिलाई से लेंगे और एक फंदा आगे वाली सिलाई से लेंगे। दोनों फंदों को एक साथ हम उल्टा बुनेंगे। पीछे वाले फंदे को ऐसे उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। एक फंदा हम पीछे वाली सिलाई से लेंगे और एक फंदा हम आगे वाली सिलाई से लेंगे। फिर दोनों फंदों को एक साथ हम उल्टा बुन लेंगे। उसके बाद पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे। अब यहाँ पे धागा कट कर लूँगी मैं। उसके बाद ये लूप बना है, लूप के अंदर से इस धागे को ऐसे पकड़ के खींच दूँगी। अब ये हमारा शोल्डर जॉइंट हो गया है। फ्रेंड्स सेम इसी तरीके से इस शोल्डर को भी मैंने जोड़ना है। जोड़ने के बाद दोनों साइड पे मैं सिलाई कर दूँगी। उसके बाद मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ कि बनने के बाद कैसा नज़र आता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दूसरा शोल्डर भी जॉइंट कर लिया है और दोनों तरफ से मैंने सिलाई कर ली है। इस साइड से भी मैंने सिलाई कर ली है और इस साइड से भी मैंने सिलाई कर ली है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे न्यू born baby के लिए इनर बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। आप देख सकते हैं कितनी इजीली तैयार हो जाता है। इसको बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो फ्रेंड्स आप भी ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।